Interstitial Lung disease वो समस्या है जो हमारे मेहनत का कामगार साथी जो पत्थर की घिसाई करते हैं या जो फाइन डस्ट का काम करते हैं, विशेषकर उनको हो जाता है। यह कोई बीमारी नहीं है साथियों, यह ग्रुप ऑफ सिम्टम है। और सांस ऐसी चीज़ है कि एक बार बाहर आई और दोबारा अंदर नहीं गई तो आदमी स्वर्गवास। तो गंभीर समस्या है, आज हम इसी बात की चर्चा करेंगे। नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे Interstitial Lung disease I L D की। Interstitial Lung disease या I L D एक ग्रुप ऑफ डिजीज है, ये कोई डिजीज नहीं, ग्रुप ऑफ डिजीज है जिसमें कि किसी भी लंग की डिजीज में आपकी स्कैरिंग ऑफ लंग टिश्यू हो जाता है और स्कैरिंग ऑफ लंग टिश्यू होने से धीरे धीरे आपकी जो सांस लेने की क्षमता है वो आपके फेफड़ों की कम होती जाती है। तो आज हम I L D के विषय में बात करेंगे और आपको बताएंगे इसको ठीक करने की कुछ कारगर होम्योपैथिक दवाएं। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं interstitial lung disease I L D होता क्या है। जैसा हमने बताया साथियों, Interstitial Lung disease I L D आपके लंग्स की वह स्थिति है कि जिसमें आपका धीरे धीरे किसी भी इन्फेक्शन से स्कैरिंग ऑफ the tissue होने लगता है और इसमें सबसे प्रमुख होता है एस्बेस्टॉस। एस्बेस्टॉस या जो जो आ, हमारे कामगार साथी पत्थर का काम करते हैं, पत्थर की घिसाई करते हैं, पत्थर को काटते हैं, जो फाइन डस्ट उससे आती है, उस सब से जो लंग्स में इन्फेक्शन होता है और फिर स्कैरिंग ऑफ टिश्यू होने लगती है, उसी स्थिति को कहते हैं interstitial lung disease I L D. Symptoms की बात कर लेते हैं साथियों। सिम्टम्स I L D के, जब मरीज गहरी सांस ना ले पाए तो वही I L D का सबसे बड़ा सिम्टम होता है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। अगर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ किसी मरीज में है तो उसके लिए आप doctor से I L D की डायग्नोसिस बनवा सकते हैं। कारणों की बात कर लेते हैं साथियों। I L D interstitial lung disease के कारण बहुत सारे होते हैं, जिसमें मैंने बताया सबसे इंपॉर्टेंट होता है ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर। जब मरीज़ कोई कामगार साथी हमारा पत्थर का काम करता है या फिर घिसाई का काम करता है या फिर एस्बेस्टॉस का काम करता है, फाइन डस्ट जहाँ पे इन्वॉल्व हो, उस स्थिति की Homeopathy में बहुत कारगर दवाएं हैं और उसका कारण वो फाइन डस्ट ही है। समस्या है साथियों, एक बड़ी समस्या है। अगर आप सांस ना ले पाएँ इतनी कीमती चीज़ तो वो एक बड़ी समस्या है, जाहिर सी बात है। Homeopathy में इसको ठीक करने की कारगर दवाएं हैं। आज हम बताएंगे आपको उसी में से कुछ कारगर होम्योपैथिक दवाएं।
इंटरस्टिशियल डिजीज़ या I L D की होम्योपैथी में दो प्रमुख कारगर दवाएं हैं साथियों। दवाएं और भी हैं, एक वीडियो हमने ब्रोंकाइटिस के विषय में बनाया है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसमें भी आपको I L D के रेफरेंस की ही दवाएं मिलेंगी और सी ओ पी डी का वीडियो देख सकते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ विषय I L D हो रहा है तो इसको ठीक करने की होम्योपैथी में दो बहुत कारगर दवाएँ हैं। पहली दवा है साइलिसिया और दूसरी दवा है बेरिलियम। आप यह दो दवाएँ थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार मरीज को दे सकते हैं अगर उसको I L D diagnose हुआ है। साइलिसिया में खास तौर से बता दूं कि जो साइलिसिया का बलगम आता है मरीज के, वो बहुत बदबूदार होता है, ऑफेंसिव होता है। तो अगर यह सिम्टम हो, यह दिक्कत हो तो आप साइलिसिया थर्टी और बेरिलियम थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। संभावना है कि यह आपके Interstitial Lung disease में आपको आराम देंगे। दवाएं साथियों और भी हैं, बहुत हैं, और क्योंकि ये ग्रुप ऑफ सिम्टम है I L D, तो इसकी तमाम दवाएं जो तमाम वीडियो में अलग अलग सिम्टम्स में पड़ी हैं, जो फेफड़े लंग से संबंधित हैं, सी ओ पी डी से संबंधित हैं, आप उन वीडियो को हमारे देख सकते हैं। बहरहाल ये दो दवाएं हैं, दवाएं कारगर है साथियों, लेकिन आपसे निवेदन करेंगे कि किसी कुशल चिकित्सक से पूछ के ही दवा लीजिएगा, यूँ अपने मन से कोई दवा ना लीजिएगा। और बहुत सी दवाएं साथियों आती हैं, मैं कुछ का नाम ले देता हूँ। ब्राइनिया बहुत अच्छी दवा है जब आपको चलने से तकलीफ बढ़ती हो I L D में। आर्सेनिक एल्बम बहुत अच्छी दवा है जब आपकी सांस बहुत फूलती हो, ख़ासतौर से रात में बारह से दो बजे के बीच में। ग्रिंडेलिया बहुत अच्छी दवा है, ग्रिंडेलिया रोबस्टा थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार आप इस दवा को ले सकते हैं। कॉस्टिकम बहुत अच्छी दवा है जब आपके रूखापन, सोरनेस आपके लंग्स में हो, उस स्थिति में कॉस्टिकम बहुत अच्छी दवा है, आप थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। नैट्रम सल्फ बहुत अच्छी दवा है, इसकी दो सौ पावर की एक खुराक आप हर हफ्ते ले सकते हैं। स्पॉन्जिया बहुत अच्छी दवा है, लोबीलिया इन्फ्लाटा बहुत अच्छी दवा है। इस तरह तमाम दवाएं आती हैं I L D की, आप सिम्टम के हिसाब से उन दवाओं को ले सकते हैं। तमाम वीडियो में इन दवाओं की मैंने चर्चा करी है, आप थोड़ा सा मेहनत करके सर्फिंग करेंगे हमारे चैनल के वीडियोस को तो आपको और विकल्प मिल जाएंगे। लेकिन बेरिलियम और साइलिसिया निश्चित रूप से दो प्रमुख दवाएं हैं Interstitial Lung disease यानी I L D की। दवाएं साथियों कारगर हैं, लेकिन निवेदन करेंगे किसी कुशल चिकित्सक से पूछे, बिना कुशल चिकित्सक से पूछे कोई दवा मत लीजिएगा। अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप करिएगा हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, कोशिश करेंगे आपकी बात का जवाब दे सकें। निवेदन करेंगे साथियों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन क्लिक करके यूं ही सबसे पहले सबसे नए वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। आपका साथियों हमारे साथ इतनी देर रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे Interstitial Lung disease I L D की। Interstitial Lung disease या I L D एक ग्रुप ऑफ डिजीज है, ये कोई डिजीज नहीं, ग्रुप ऑफ डिजीज है जिसमें कि किसी भी लंग की डिजीज में आपकी स्कैरिंग ऑफ लंग टिश्यू हो जाता है और स्कैरिंग ऑफ लंग टिश्यू होने से धीरे धीरे आपकी जो सांस लेने की क्षमता है वो आपके फेफड़ों की कम होती जाती है। तो आज हम I L D के विषय में बात करेंगे और आपको बताएंगे इसको ठीक करने की कुछ कारगर होम्योपैथिक दवाएं। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं interstitial lung disease I L D होता क्या है। जैसा हमने बताया साथियों, Interstitial Lung disease I L D आपके लंग्स की वह स्थिति है कि जिसमें आपका धीरे धीरे किसी भी इन्फेक्शन से स्कैरिंग ऑफ the tissue होने लगता है और इसमें सबसे प्रमुख होता है एस्बेस्टॉस। एस्बेस्टॉस या जो जो आ, हमारे कामगार साथी पत्थर का काम करते हैं, पत्थर की घिसाई करते हैं, पत्थर को काटते हैं, जो फाइन डस्ट उससे आती है, उस सब से जो लंग्स में इन्फेक्शन होता है और फिर स्कैरिंग ऑफ टिश्यू होने लगती है, उसी स्थिति को कहते हैं interstitial lung disease I L D. Symptoms की बात कर लेते हैं साथियों। सिम्टम्स I L D के, जब मरीज गहरी सांस ना ले पाए तो वही I L D का सबसे बड़ा सिम्टम होता है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। अगर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ किसी मरीज में है तो उसके लिए आप doctor से I L D की डायग्नोसिस बनवा सकते हैं।
कारणों की बात कर लेते हैं साथियों। I L D interstitial lung disease के कारण बहुत सारे होते हैं, जिसमें मैंने बताया सबसे इम्पॉर्टेंट होता है ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर। जब मरीज़ कोई कामगार साथी हमारा पत्थर का काम करता है या फिर घिसाई का काम करता है या फिर एस्बेस्टॉस का काम करता है, फाइन डस्ट जहाँ पे इन्वॉल्व हो, उस स्थिति की होम्योपैथी में बहुत कारगर दवाएं हैं और उसका कारण वो फाइन डस्ट ही है। समस्या है साथियों, एक बड़ी समस्या है। अगर आप सांस ना ले पाएँ इतनी कीमती चीज़ तो वो एक बड़ी समस्या है, जाहिर सी बात है। होम्योपैथी में इसको ठीक करने की कारगर दवाएं हैं। आज हम बताएंगे आपको उसी में से कुछ कारगर होम्योपैथिक दवाएं। इंटरस्टिशियल डिजीज़ या I L D की होम्योपैथी में दो प्रमुख कारगर दवाएं हैं साथियों। दवाएं और भी हैं। एक वीडियो हमने ब्रोंकाइटिस के विषय में बनाया है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, उसमें भी आपको I L D के रेफरेंस की ही दवाएं मिलेंगी और सी ओ पी डी का वीडियो देख सकते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ विषय I L D हो रहा है तो इसको ठीक करने की होम्योपैथी में दो बहुत कारगर दवाएं हैं। पहली दवा है साइलिसिया और दूसरी दवा है बेरिलियम। आप यह दो दवाएँ थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार मरीज को दे सकते हैं अगर उसको I L D diagnose हुआ है। साइलिसिया में खास तौर से बता दूं कि जो साइलिसिया का बलगम आता है मरीज के, वो बहुत बदबूदार होता है, ऑफेंसिव होता है। तो अगर यह सिम्टम हो, यह दिक्कत हो तो आप साइलिसिया थर्टी और बेरिलियम थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। संभावना है कि यह आपके Interstitial Lung disease में आपको आराम देंगे। दवाएं साथियों और भी हैं, बहुत हैं, और क्योंकि ये ग्रुप ऑफ सिम्टम है I L D, तो इसकी तमाम दवाएं जो तमाम वीडियो में अलग अलग सिम्टम्स में पड़ी हैं, जो फेफड़े लंग से संबंधित हैं, सी ओ पी डी से संबंधित हैं, आप उन वीडियो को हमारे देख सकते हैं। बहरहाल ये दो दवाएं हैं, दवाएं कारगर है साथियों, लेकिन आपसे निवेदन करेंगे कि किसी कुशल चिकित्सक से पूछ के ही दवा लीजिएगा, यूँ अपने मन से कोई दवा ना लीजिएगा। और बहुत सी दवाएं साथियों आती हैं, मैं कुछ का नाम ले देता हूँ। ब्राइनिया बहुत अच्छी दवा है जब आपको चलने से तकलीफ बढ़ती हो I L D में। आर्सेनिक एल्बम बहुत अच्छी दवा है जब आपकी सांस बहुत फूलती हो, ख़ासतौर से रात में बारह से दो बजे के बीच में। ग्रिंडेलिया बहुत अच्छी दवा है, ग्रिंडेलिया रोबस्टा थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार आप इस दवा को ले सकते हैं। कॉस्टिकम बहुत अच्छी दवा है जब आपके रूखापन, सोरनेस आपके लंग्स में हो, उस स्थिति में कॉस्टिकम बहुत अच्छी दवा है, आप थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। नैट्रम सल्फ बहुत अच्छी दवा है, इसकी दो सौ पावर की एक खुराक आप हर हफ्ते ले सकते हैं।
स्पॉन्जिया बहुत अच्छी दवा है, लोबिलिया इन्फ्लाटा बहुत अच्छी दवा है। इस तरह तमाम दवाएं आती हैं I L D की। आप सिम्टम के हिसाब से उन दवाओं को ले सकते हैं। तमाम वीडियो में इन दवाओं की मैंने चर्चा करी है। आप थोड़ा सा मेहनत करके सर्फिंग करेंगे हमारे चैनल के वीडियोस को तो आपको और विकल्प मिल जाएंगे। लेकिन बेरिलियम और साइलिसिया निश्चित रूप से दो प्रमुख दवाएं हैं Interstitial Lung disease यानी I L D की। दवाएं साथियों कारगर हैं, लेकिन निवेदन करेंगे किसी कुशल चिकित्सक से पूछे, बिना कुशल चिकित्सक से पूछे कोई दवा मत लीजिएगा। अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप करिएगा हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, कोशिश करेंगे आपकी बात का जवाब दे सकें। निवेदन करेंगे साथियों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन क्लिक करके यूं ही सबसे पहले सबसे नए वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। आपका साथियों हमारे साथ इतनी देर रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Interstitial Lung disease वो समस्या है जो हमारे मेहनत का कामगार साथी जो पत्थर की घिसाई करते हैं या जो फाइन डस्ट का काम करते हैं, विशेषकर उनको हो जाता है। यह कोई बीमारी नहीं है साथियों, यह ग्रुप ऑफ सिम्टम है। और सांस ऐसी चीज़ है कि एक बार बाहर आई और दोबारा अंदर नहीं गई तो आदमी स्वर्गवास। तो गंभीर समस्या है, आज हम इसी बात की चर्चा करेंगे।